जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मजे में होंगे। दोस्तों, जब भी आप किसी महत्व के काम के लिए जाते हैं, अति महत्वपूर्ण काम के लिए जाते हैं, तो आपने देखा होगा कि वह काम आपका उस तरह से नहीं होता है जिस तरह से आपने सोचा होगा। उसमें कोई ना कोई विघ्न बाधा आ जाती होगी या आपने जिस लेवल की सफलता उस काम में सो, सोची होगी वैसी आपको सफलता नहीं मिल पाती है। तो आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने वाला हूं कि आप यदि किसी ऐसे काम के लिए जाते हैं जो महत्व का है, जो पैसों से संबंधित है, जो आपके भाग्य को परिवर्तित करने वाला है, जो कुछ निर्णय देने वाला है, ऐसे काम में जाते समय यदि आप इस उपाय को करके जाते हैं तो उस काम में आपको 110% सफलता मिलेगी। कैसी भी परिस्थिति हो या कहीं पर भी आप जाएंगे, लेकिन इस उपाय को करके जाते हैं तो आपको उस काम में अवश्य ही सफलता मिलेगी। और यदि पैसे के काम के लिए जाते हैं तो इस उपाय को अवश्य करके जाएं। चाहे आप किसी से पैसा लेने जा रहे हैं, किसी को पैसा देने जा रहे हैं, कोई ज़मीन मकान का पैसा आने वाला है, कहीं नौकरी व्यवसाय का पैसा रुका हुआ आने वाला है, या कहीं कोई बड़ी डील होने वाली है, ऐसे किसी भी काम में आप जा रहे हैं तो इस उपाय को करके निकलें। इस उपाय को करके आप निकलेंगे तो आप देखेंगे कि आप जो काम करने के लिए गए थे उससे बहुत बेहतर काम आपका होगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वह उपाय कि जिस उपाय को यदि आप करके जाते हैं तो जिस किसी भी काम के लिए जाते हैं, पैसों से संबंधित कार्य हो, मान सम्मान से संबंधित कार्य हो, जमा ज़मीन मकान का कोई विवादित काम हो या कोई भी काम हो, कोई बड़ा फैसला लेना हो, कोई बिग डील हो, ऐसे किसी भी काम में जाते हैं जिसमें आपको ऐसा लगता है शंका है, संदेह है, काम बनेगा या नहीं बनेगा। ज़्यादातर आप ऐसे कामों में जाते हैं और काम बिगड़ बिगड़ जाते हैं, आप वैसा परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं, इस तरह से अपने आप को प्रस्तुत नहीं कर पाते हैं कि जिससे आपके काम बने। तो आप यह उपाय करके जाएं, इस उपाय को करके जाने से आपके काम भली भांति बन जाएंगे। तो आपको करना क्या है, जैसे कि आपको ऐसा लगता है कि कल आपका वह काम है तो इस उपाय को आप अगली रात को करें।
लहसुन की एक कली आप ले लें और उसको आग में आप भून लें, चाहे कैसे भी भूनें, लेकिन आग में आप उस जो लहसुन की कली है उसको अच्छे से भून लें। इसके बाद उसका छिलका निकाल लें। छिलका निकालने के बाद उस छिलके को आप संपूर्ण रूप से जला दें, उसका कोयला बना दें, भस्म बना दें, राख बना लें। अब जब अगले दिन आप किसी कार्य के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले क्या करें कि वो जो लहसुन के छिलके की राख थी उसका तिलक लगा लें और वो जो लहसुन था उसको आप मुख में खा लें, उसको चबा लें। और जहाँ चाहते हैं किसी से कुछ भी बात न करें। जब आप ये उपाय करें और इस उपाय को करके घर से बाहर निकल के जब तक आप उस जगह पर जाते हैं तब तक हो सके तो किसी से बात ना करें और उस जगह पर पहुंच जाएं। आप देखेंगे कि वहाँ जाएंगे तो आपके अंदर एक बहुत एनर्जी होगी, उत्साह होगा, पॉजिटिविटी होगी, आपको अपने खुद पर भरोसा होगा। और इसके बाद आप जब कोई बात किसी से करेंगे, किसी से कुछ कहेंगे तो सामने वाला व्यक्ति आपको देखकर अभिभूत हो जाएगा, आपकी आभा में आ जाएगा, आपकी हाँ में हाँ मिलाएगा और आप जैसा सोचते हैं वैसा ही करेगा। तो दोस्तों, यदि किसी महत्वपूर्ण काम में जा रहे हैं, लगता है हो पाएगा नहीं हो पाएगा, शंका है, संदेह है, बनेगा नहीं बनेगा, बिगड़ जाएगा, तो ये उपाय करके जाए। अगले दिन रात को लहसुन की एक कली को आप भून लें, छिलके को जला करके उसकी राख बना लें। जब भी काम के लिए निकलने का हो, इस छिलके की राख का तिलक लगा लें, लहसुन को मुंह में चबा लें और किसी से कुछ भी कहे बिना निकल जाएं। डेफिनेटली कोई संदेह नहीं, 110% आपका काम बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।